केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई ने 12वीं बोर्ड के परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। सीबीएसई ने बिना पूर्व सूचना के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से रिजल्ट की घोषणा की है। इस बार 12वीं में कुल 87.33% छात्र पास हुए हैं, जिनमें से इस बार 90.68% छात्राएं पास हुई हैं। वहीं इस बार 84.67% छात्र पास हुए हैं। इसके अलावा 12वीं में 60% ट्रांसजेंडर स्टूडेंट पास हुए हैं। त्रिवेंद्रम देश का 99.91% परिणाम वाला हाईएस्ट स्कोर करने वाला रीजन बना है। वहीं दूसरे नंबर पर बेंगलुरु रहा, तीसरे नंबर पर चेन्नई और चौथे नंबर पर देश की राजधानी दिल्ली का नंबर था। सीबीएसई के 12वीं के जारी रिजल्ट में कुल 87.33% स्टूडेंट पास हुए, जो पिछले साल से 5% कम है। त्रिवेंद्रम जोन ने 99.91% के साथ सबसे बेहतर प्रदर्शन किया। बता दें कि लड़कियों का रिजल्ट लड़कों से इस बार भी बेहतर रहा है। छात्राओं का रिजल्ट छात्रों से 6% बेहतर रहा है। लड़कों का रिजल्ट जहां 84.67% रहा, वहीं लड़कियों का रिजल्ट 90.68% है। छात्र केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट cbse.gov.in पर और cbseresults.nic.in पर जाकर 12वीं का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। रिजल्ट चेक करने के लिए छात्रों को अपना रोल नंबर दर्ज करना होगा। रिजल्ट चेक करने का तरीका आप अब जान लीजिए। नंबर 1, सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट results.cbse.nic.in या cbse.gov.in पर जाएं। स्टेप नंबर 2, होम पेज पर CBSE 12 result direct link पर क्लिक करें। स्टेप नंबर 3, लॉगिन पेज खुल जाएगा। यहां अपना रोल नंबर और जन्म तिथि दर्ज करें। स्टेप नंबर 4, आपका CBSE board result screen पर खुल जाएगा, इसे चेक कर लें। स्टेप नंबर 5, छात्र यहां से रिजल्ट की डिजिटल कॉपी डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। सीबीएसई बोर्ड परीक्षा पास करने के लिए छात्रों को हर विषय में कम से कम 33% अंक हासिल करने जरूरी होते हैं। छात्रों को इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों पेपर्स में पासिंग मार्क्स प्राप्त करने होते हैं। इंटरनल पेपर में क्लास टेस्ट, असाइनमेंट और प्रोजेक्ट शामिल होते हैं, जबकि एक्सटर्नल पेपर में फाइनल बोर्ड एग्जाम शामिल होता है। इस साल सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 14 फरवरी 2023 से शुरू हुई थी और 10वीं क्लास की परीक्षाएं 21 मार्च को खत्म हुई, जबकि 12वीं क्लास की परीक्षाएं 5 अप्रैल तक चली। इस साल लगभग 38 लाख से ज्यादा छात्रों ने सीबीएसई बोर्ड में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा दी थी। इसमें से 10वीं क्लास में 21,86,940 छात्र और 12वीं क्लास में 16,96,770 छात्र शामिल हुए थे। बोर्ड परीक्षाओं की इस खबर में इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।